अज़े लो फ्रेंड्स वेलकम टू मन्नू क्रियेसंज आज की वीडियो में हम आपको एमबोडरी में फ्लावर एक बना कर बताएंगे यह फ्लावर हम पहले बनाये हैं उसका लिंक हम उपर आई बटन में दे देंगे आज दूसरा फ्लावर हम इसके बगल में यहां पर बना रहे हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकोन प्रेस करें आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर करें सेर करें ओके चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह थ्रेड हम लिये हैं यह रंगोली का थ्रेड है और यह डवल सेड़ेट का थ्रेड है हम इसको पूरा सिक्स एस्टेंसिग ही लिए हैं यहां पर किसी एक जगह में हम सुई निकालेंगे इस स्टिच को लूप्ड ब्लैंकेट इस्टिच बोलते हैं यहां पर हम थोड़ा दूर पर यहां पर हम स्टिच करेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से रखना है इसके बाद यहां पर हम स्टिच लेंगे इसका बैक में यहां बीच में हम स्टिच लेंगे इसके बाद फिर यहाँ पर हम इस्टीच लेए इसको बराबर इस तरह से रखेंगे इसके बाद फिर हम यहाँ पर इसके मिडल में इस्टीच लेए इसके बाद फिर यहां पर थोड़ा सा आगे जा करके यहां स्टिच लेंगे और इसको बराबर ही रखेंगे यह लूप को बराबर रखेंगे इसके बाद फिर यहां मीडल में लेना है और फिर आगे ले जाना है इसी तरह से हम पूरा स्टिच कर लेंगे झाल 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 यह एक लाइन हम बना लिये हैं अब दूसरा राउंड में भी हम बनाएंगे यहाँ पर हम निकालेंगे किसी एक जगह में और वैसे ही प्रोसेस करते जाएंगे यह थोड़ा सा दूर पर लाइन है तो इसलिए हम इसको थ्वासन अजदीक में इस्टिच ले रहा है सें प्रोसेसी पनेगा ले रहा है जा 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 उगल जर दान कर दो पर दमक Чä को अगयों और गदया है इस तरह से ये पूरा फ्लावर फिल कर लिये हैं ये बन गया फ्लावर आप भी इस तरह से बनाए और हमें कमेंट बाक्स में बताएं ओके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थाइंक यू फ्रेंड्स